सारे में तरबूज था मल्चिंग का टोटल पूरे।
साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rahul Siwach में। और आज भाइयों मैं आया हूँ रोबिन भैया जी के पास में, जो कि ट्रंच विधि से गन्ना भी लगाया उन्होंने और गन्ने में सहभागी में भी फसल लेते हैं। और ट्रंच विधि के गन्ने की अच्छी नॉलेज है भैया जी को, काफ़ी समय से इसी कार्य में लगे हुए हैं और बहुत जगह गए भी। तो आज इनसे इनका अनुभव भी लेंगे ट्रंच के गन्ने का और किसान को सहभागी में करना चाहिए, ऐसे ही होना चाहिए, सारी बातचीत इनके द्वारा आज आपको वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो भैया क्या हाल है भैया?
राम राम भाई।
राम राम जी।
मेरा नाम रोबिन है भैया, ग्राम पबला, जिला मेरठ।
जी। अच्छा जी।
ट्रेंच तो कार काफ़ी टाइम से बो रहा हूँ
तो लगभग कितने साल हो गए जी?
मैं। चार पाँच साल हो गए भाई कम से कम।
अच्छा अच्छा। तो जैसे जी आप इतनी जगह घूमे, बिजनौर भी गए, ट्रंच के जो हमारे अच्छे अच्छे किसान हैं पश्चिम में, उनके पास में भी गए, तो थोड़ा सा इस वीडियो के माध्यम से अपने किसानों को बताएं कि ट्रंच से मतलब फ़ायदा किसान को है नहीं है, या आप जैसे इतने दिन से कर रहे हैं तो।
जी जी जी। भैया सह फसली लो तो गन्ने का फ़ायदा है ट्रेंच बोने से।
अच्छा अच्छा।
बाई बाई चांस मेरे हिसाब से तो गन्ना बराबर ही निकल रहा, नॉर्मल बोलो या ट्रेंच से बोलो, छोटे किसान के लिए तो ट्रेंच ना बोए तो मेरे हिसाब से अच्छा है।
जी। अच्छा, मतलब इसमें कुछ बचत नहीं होती ट्रंच में?
नहीं, ट्रेंच में बचत होती है, फिर यंत्र बनाओ ना सारे।
अच्छा अच्छा। यंत्र।
छोटा किसान नहीं कर पाने का नहीं इतने यंत्र, बड़े से भी महंगे यंत्र बैठते हैं छोटे ट्रैक्टर के।
अच्छा अच्छा।
आप छोटे ट्रैक्टर लेके बैठ के यंत्र जोड़ोगे, ज़्यादा बड़े ट्रैक्टर ज़्यादा यंत्र बैठते हैं उसके।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
दूसरी बात, मिट्टी की दिक्कत आती है कि ट्रेंच तो आप बोलोगे, हम भी बोलेंगे, सब बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने बात है मिट्टी चढ़ाने की, और बगैर ट्रैक्टर की मिट्टी नहीं चढ़ पाने की, और मिट्टी नहीं चढ़ पाएगी तो ट्रेंच का बोलने का कोई फ़ायदा नहीं।
हाँ जी हाँ जी। जी। हाँ, फिर गन्ने बंधाई भी करवानी पड़ेगी।
गन्ना बन तो गन्ने का साइज खत्म हो जाता है बिल्कुल, क्वालिटी जो क्वालिटी बन पाती।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
दूसरी बात, यदि आप गन्ने पे इतना ध्यान ना देकर सह फसली पे ज़्यादा ध्यान दोगे, सह फसली में ज़्यादा बेनिफिट पाओगे आप।
अच्छा अच्छा। तो आप से फसल में क्या क्या कर रहे हैं जी फसल?
भैया मैं तो बहुत चीज़ कर चुका हूँ। पपीता पपीता नहीं हुआ मेरे यहाँ, ओलो ने ओलो का सिस्टम था, ख़राब हो गया उस वजह से। और मिर्चें भी बो रखी हैं, और आपका ताइवान का तरबूज भी बोया है मैंने।
जी जी। जी।
सब में ज़्यादा बेनिफिट मुझे तरबूज में रहा।
ता अच्छा, ताइवान का तरबूज जी।
ताइवान का तरबूज कलरफुल तरबूज होते हैं वो, हमारे यहाँ शायद किले साइड में बोलते हैं ज़्यादातर, वही किसान बो रहे हैं वहाँ ज़्यादा।
जी जी। जी।
हमारे यहाँ कोई नहीं बोल रहा। एक दो भाई हैं अपने जमालपुर में पंडा जी, वो बोलते हैं कभी, वो मतलब सेपरेट तरबूज ही बोलते हैं, वो गन्ना वन्ना नहीं बोलते।
अच्छा। जी जी।
बाकी मैंने प्रैक्टिकल करा, आपके सामने है गन्ना, देख लो कैसा है।
जी। तो इसमें एक चीज़ बताओ जी आप, जैसे तरबूज का बीज आवे मतलब ये।
मेरे हिसाब तरबूज कहाँ भैया भी जाता, करनाल से मंगवाया था मैंने, नोनियो कंपनी का सीड है वो।
अच्छा अच्छा। तो उसमें आपको बांस वगैरह बांधने पड़े या ऐसे ही बेल नीचे चली?
नहीं नहीं, बा, बांस नहीं, मल्चिंग बिछा रखी जो मैं जिस जिस पार्सल में मैं खड़ा हूँ ना यहाँ पे, इसमें मल्चिंग थी पूरे में, ब्लैक शीट जो बोलते हैं, पन्नी वाली मल्चिंग।
जी जी जी। अच्छा अच्छा। जी जी।
और इसमें ड्रिप भी लगा रखी मैंने टोटल अपने खेत में।
जी जी।
ड्रिप लगा के इस वाली रो में यहाँ तो तरबूज की बेल मैंने मतलब तरबूज का सीड लगाया हुआ था, ये ऐसे चल रही थी बेल इधर को।
जी जी। अच्छा अच्छा। कितनी बड़ी बेल हो जाए लगभग इसकी?
बेल भैया जैसी आप मानो करेले की, हाँ सेम करेले वाली कंडीशन है
करेले की बेल जितनी। अच्छा, अगर नीचे तो इसमें पन्नी पे थी जैसा कोई दिक्कत नहीं?
ना। पन्नी पे तो घास ना होने की वजह से करते हैं कि उसका फल जो होती है ना क्वालिटी उसकी बहुत मुलायम होती है, आप नीचे मिट्टी पे कर नहीं पा सकते आप उसे, वो गलन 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 खा जाएगी।
जी जी। अच्छा अच्छा, वो पन्नी इसलिए डाली जा।
हाँ पन्नी इसलिए, और एक नलाई के लिए।
अच्छा जी अच्छा।
नलाई कम करवानी नलाई तो होती नहीं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और दूसरा जो है उसकी क्वालिटी फल की अच्छी बनाए जब पिन्नी पे टिका रहेगा फल वो।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो जी ये मतलब आपने कितना लगाया था लगभग कितने?
ये भैया मानो आप हमारा एक एकड़ का प्लॉट है पूरा है।
अच्छा पाँच बीघा लगभग।
पाँच बीघे का हाँ।
जी जी।
और इसमें मैंने एक लाइन छोड़ के एक लगा रखा था। इसमें तरबूज था।
जी।
देखो ये वाली खाली थी। इसमें गन्ने हो गए दोनों ये।
अच्छा ये हाँ ठीक ठीक।
फिर इसी हिसाब से ऐसे थी।
अच्छा अच्छा ये खा ली थी।
तो ये मान के चलो आप ढाई एकड़ ढाई एकड़ मानो सॉरी आधा एकड़ मान के चलो आप तरबूज।
अच्छा अच्छा तो ये मतलब गन्ने की बुआई कब की आपकी?
गन्ने की भैया मैंने नर्सरी तैयार करी थी गन्ने की इसकी। आप साइज़ देखो गन्ने का साइज़ कैसा रहा।
हाँ नहीं साइज़ अच्छा है जी गन्ने काफ़ी मोटा गन्ना है।
ये देखो। हाँ गन्ने न
तो अच्छा पहले इसकी तरबूज की बेल लगाई आपने?
नहीं दोनों साथ एकदम।
ये दोनों एक साथ ही?
हाँ एक साथ ही।
अच्छा अच्छा।
मल्चिंग बिछा के गन्ने की नर्सरी तैयार करके मैंने ये अपने ट्वेल्व पे ही मेरे पास अपना मशीन सब कुछ बटा कटर वगैरह सब कुछ है।
जी जी। जी जी।
तो उसी से तैयार कर रखी थी और शायद पैंतीस दिन की नर्सरी थी मेरी मैंने जनवरी में लगा दी थी नर्सरी और फरवरी लास्ट में मैंने खेत में बिजाई कर दी थी नर्सरी की गन्ने की।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
और तरबूज लगा दिया था मैंने पंद्रह फरवरी को।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
और दूसरे मतलब दूसरे पानी पे पहले पानी पे लगाया था गन्ने का फिर सिस्टम
जी तो ये फरवरी में लगा जी तरबूज?
जी पंद्रह फरवरी को।
अच्छा पंद्रह फरवरी को।
और मई के अप्रैल के लास्ट में ख़त्म हो गए थे मेरे तरबूज।
तो अच्छा अच्छा तो लगभग कितने दिन की फ़सल बैठ गई?
वही नब्बे सौ दिन की।
हाँ नब्बे सौ दिन की। तो तो इसमें भैया अपना क्या हिसाब किताब रहा आपका जैसे?
सौ दिन की तो भैया होती है देखो। भैया इतना गन्ना जीवन में लगा तरबूज निकला जितने का तो।
अच्छा जी, फिर डेढ़ लाख का मतलब
हाँ हाँ डेढ़ लाख का तरबूज निकला था मेरा। डेढ़ लाख में तरबूज तरबूज निकला था आप मान के चलिए इसमें साठ हज़ार का खर्चा था पूरा।
साठ हज़ार का खर्चा हो गया।
साठ हज़ार में उस उसमें गन्ने की भी सब कुछ गन्ने की भी लागत उसी में थी सब कुछ।
जी जी तो
और जो दवाई लगी थी गन्ने पे भी तरबूज पे भी बराबर थी दोनों पे सही।
जी जी तो अब ये मान सकते हैं जी आप डेढ़ में से आप पचास काट दो।
जी। नहीं साठ तो गन्ने का खर्चा साठ में तो खर्चा होगा सारा।
हाँ जी हाँ जी।
गन्ने का भी तरबूज का भी।
जी बिल्कुल।
अब वो लगा लीजिए नब्बे हज़ार तरबूज में हो गया जो भी गन्ना आपके सामने मेरे हिसाब से पचास सौ नीचे जाने का नहीं शायद पचास तो निकले निकलेगा।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो ये है जो
तो अब क्या अगली बार को भी करोगे फिर जी?
दरअसल भैया थोड़ा मैं टाइम नहीं दे पा रहा मैं किसी और काम में लगा हुआ हूँ।
अच्छा अच्छा इसमें लेबर वगैरह के ज़्यादा ज़्यादा।
लेबर भी चलो लेबर तो सब कर ही रहे हैं लेबर के बगैर तो खेती नहीं है।
जी जी जी।
आदमी घर में इतने हो तो सही है नहीं लेबर के बगैर तो खेती नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरा और दरअसल टाइम नहीं दे पाते सही है ये तरबूज का जो सिस्टम है ना तब टाइम देने का बहुत ज़्यादा। कि बाहर की वैरायटी है हर आठवें दिन स्प्रे होनी है।
अच्छा अच्छा। जी। जी।
शेड्यूल हर हर आठवें दिन फर्टिलाइज़र देना है स्प्रे में।
बिल्कुल बिल्कुल।
वैसा फर्टिलाइज़र नहीं चलता इसमें सारा जो है स्प्रे में चलेगा फर्टिलाइज़र आपका।
स्प्रे में चलेगा।
स्प्रे में ड्रेंचिंग में।
अगर किसी ने ड्रिप सिस्टम लगा रखा हो तो कर सकता है इस फ़सल को।
ड्रिप से भी कर लेगा लेकिन ड्रेंचिंग जो जड़ में गिर रही है उसका थोड़ा तो अलग ही है थोड़ा सा मज़ा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
ड्रिप भी ठीक है ड्रिप चल रही है ड्रिप से कराया था।
हाँ।
सिंचाई सारी ड्रिप से हुई है इसके गन्ने की भी और तरबूज की भी।
अच्छा अच्छा।
जी।
तो इसमें तो लगभग जी ठीक उत्पादन हो गया फिर तो आपको कोई दिक्कत नहीं।
हाँ कोई दिक्कत नहीं भैया।
हाँ जी हाँ जी। वही
देखो फ़ायदा जब ही है भैया ट्रेंच में सब ले रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। पाँच दूनी दस हाँ बीस हज़ार रुपये का लगभग बिकेगा आपका हिसाब इसका आ गया और कम से कम भी ना पाँच या पंद्रह पंद्रह को पंद्रह हज़ार का।
हाँ। हाँ पचास से नीचे तो मरे ना भैया पचास तो है ही
हाँ हाँ पचास का तो कम से कम। तो ये मान लो कि पैंतीस हज़ार रुपये बीघा का आपको बिल्कुल बचत हो जाएगी इसमें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो देखिए भाइयों, एक युवा किसान की कितनी अच्छी प्रयास तरबूज के लिए, लेकिन भैया जी का भी बाहर काम चल रहा है, खेती में ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहे। तो इन्होंने करके देखा, लाभ है। अगर करने वाला हो तो कोई लाभ है कुल मिला के।
लाभ है, लाभ क्यों नहीं है? भैया सब्ज़ी में बेनिफिट है, गन्ने बनने के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े किसान, अपना लिमिटेड वो में।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल।
सब्ज़ी में ठीक है हिसाब, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ जी, मेहनत की ज़रूरत है लेकिन।
बस, देखो मेहनत तो है, गन्ने में मेहनत नहीं है क्या?
हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ जी, गन्ने में कम पक्की फ़सल मानना है कि इसमें कम मेहनत मानना है लोग?
मेहनत भैया पूरी रोक करना हो तो पता लग जाएगा कैसा गिरा है गन्ने।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे जी। तो देखिए भाइयों, अगर किसी भाई को अगर इसमें तरबूज लगाना हो और जानकारी लेनी हो तो मैं भैया जी का डिस्क्रिप्शन में नंबर भी दे दूँगा आपको, तो आपकी पूरी मदद कर।
बिल्कुल बिल्कुल। बल लगा दो तरबूज तो बिल्कुल पीक टाइम चल रहा है तरबूज का इस टाइम।
अच्छा अच्छा, इस टाइम लगेगा?
हाँ बल बिल्कुल टी पीक टाइम चल रहा इस, इस जिसने इस टाइम का तरबूज बो लिया ना और कर लिया वो जीवन में तरबूज बोने नहीं छोड़ने का।
जी जी जी। अच्छा अच्छा, हाँ भाई वाह।
भाई साहब ये दाने वाली है देखो।
हाँ जी हाँ जी। तो यहाँ से खेत से ही बिक गया जी आपका?
अरे भैया <clears throat> जो हमारे आसपास है गाँव सब बता देंगे आपको वीडियो देख के बता देंगे तरबूज कैसा बिका है इससे।
अच्छा जी, हाँ कहीं मंडी में ले जाना पड़ा।
<laughs> खड़ौंजा भैया खड़ौंजा है यहाँ।
हाँ जी हाँ जी।
इक्कीस इक्कीस बाईस बजे का तरबूज डेली बिकता था हमारे यहाँ तीसरे दिन जब तोड़ होती थी।
ओ थारी की भाई, तो बढ़िया है जी कुल मिला के।
हाँ बढ़िया। देखो खाने वाली चीज़ है भैया जिसने खा लिया ना वो आपको खद्दर पद्दर का तरबूज नहीं खाने का।
तो भाई हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए भाइयों, कितने अच्छी इन्होंने फसल ली है और पूरी जानकारी भी दी इसके बारे में। तो जिस भाई को करना हो वो इनसे संपर्क कर सकते हैं। बहुत अच्छा मुझे इनका तीन महीने की फसल थी, नब्बे दिन की।
नब्बे सौ दिन की फ़सल का कच्ची फ़सल तो सब तीन चार महीने के मान को बस मुश्किल समथिंग ज़्यादा चार महीने से पहले पहले ख़त्म हो जाए सब्ज़ी।
हाँ जी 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 जी। और भैया जी के पास में पावर वीडर है। कौन सी कंपनी का बता रहे थे आप?
भैया ई एग्रो केयर का महाराष्ट्र कंपनी है मिट्टी चढ़ाने के लिए बढ़िया है बाकी पावर टिलर तो हमारे यहाँ काफ़ी बनने हैं लेकिन जैसी मिट्टी वो चढ़ा रहा है ऐसी किसी ने नहीं मिट्टी चढ़ाई।
अच्छा अच्छा, पा जी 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 जी। तो
और साढ़े तीन चार फीट के करने में तो बहुत बड़ी मिट्टी चढ़ा है।
जी जी।
हमारे पे तो खैर नहीं चढ़ पाई हम ऐसे कहने लगे कि तरबूज की वजह से मामला लेट रहा बारिश हो गई थी आपके जल्दी तो चढ़नी पाई इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत सी रही है।
हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
बाकी मिट्टी का ज़्यादा हमने चढ़ाने का वो भी समझा कि हमें तो गन्ना अपना जो आमदन थी वो तो हमने तरबूज से ले ली थी।
तो भाइयों बिल्कुल बिल्कुल
गन्ना जो भी है निकल रहा है अपना निकलेगा गन्ना तो कोई कहीं जा ही ना रहा खेत में से।
बिल्कुल बिल्कुल। तो हाँ जी, काफ़ी अच्छा इनका गन्ना खड़ा है।
और आपके सामने खड़ा है देखो गन्ना सही है कोई दिक्कत नहीं है।
तो भाइयों, अगर इनका आपको हाँ जी तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना।
थोड़ा गिरने वाली समस्या तो रही है।
नमस्कार।